नमस्ते दोस्तों आपका स्वागत है मेरे योटूब चैनल पर मेरे योटूब चैनल का नाम है लक्षमी किजन कुईन आज मैं बनाने वाली हूँ भेज चौमी इसके लिए हम कुछ हरी सबजिया लेंगे जैसे कि गाजर है बीट है प्याज है सिमला मिर्च है कच्ची हरी मिर्च है और यह एक चौमीन की मसाला आते हैं वह है दोस्तों यह रेसिपी जो बनाने बहुत ही मज़ेदार है अखटाई के लिए हम आधी टुकरी निम्बू भी रखें अगर आपको निम्बू पसंद रही है तो ना रखें यह बहुत ही स्वाधिश्ट है एक बार देखिये रेसिपी को फिर आप अपने घर पे ट्राइब कीजिए गया और चौमीन जो है हमने एक पैकेट लिए और इसके लिए कुछ सोस है जैसे कि यह टमाटो सोस है चिली सोस है और सोयाबिन सोस है और एक पतीले में अब हम गरम पानी होने देंगे अगरम पानी के लिए हम करीब 1-1.5 लिटर पानी हम डालेंगे और हलकी पानी में उबाल आने लगे तो हम नमक डालेंगे दोस्तों दिखिए नमक ड और यहा देखिए आने तक हमें पकाना है और इसे फ्लेम का इसके फ्लेम की गेस का इसे से कम नहीं रखनाtır ज्यादा तो ता इसके आने और यह फिरने ही हलके हाथ से थोड़ा दबने में टाइट लगे तब ही मिंसे एक कोई बरतन में छान लेना है और यह देखिए दोस्तों हमने एक बर्तन में इसे चान लिया और इसमें फीर हमें ठंडी पानी भी एड कर देना है और वो भी इम ठंडी पानी डालें तो एक हाथों से इसे अच्छी तरह से मिला लें और यह देखिए जैसे पूरे में यह ठंडा पानी घुश जाना हिसे हमें करीब दो मिनटत तक रक देना ऐसे ही खुले पे रख देना है कि सबस्तों दोर्च तियार करेंगे इसके लिए हम गेस पे कड़ाई गर मोने देंगे और दो चमच सर्ष्य तेल डालेंगे और तेल को गरम होने देंगे क्योंकि सर्टो अगर कच्छा होता है तैल को तील हम जो भी सामागरी है वह त्योंकता तो यह ़िस कह Smoke ले जाय गए जाब ये तीखा चाहिए तो ही हम यह जो हरी मिर्शा है वह डालेंगे और जो गाजर जो हमने कद्दू कस करके ते गाजर को आप कोई वी चक्को वगर से काटीएगा निए इसे कद्दू कस करके रखेगा गाजर और बीटको तोही इसका स्वाद इस पे मिल पाएगा नहीं तो अगर आप कटिंग कर गोगे तो ये पूरी तरह से बनेगा नहीं इसे हम करेब कुछ देर तक पकाएंगे और ये देखिए हमारा पक्के जो है मशाला जो है इसके जो सब्जा जो थी वो तैयार हो गई है और इसमें हमें कुछ भी और समगरी मिलाने नहीं से बस ऐसी हलका नमक देके पकाना और ये तिहान रखे इसमें नमक जो है हमें कम डालना क्योंकि हम जब नूडल्स फ्राइए वाइल कर रहे थे तब हम उसमें डाले हुए थे ये नमक तो ज्यादा नमक डालेंगे तो ये फिर स्वाधी बिगड़ जाएगा और थोड़ी सी हम मिक्स मसाला में डालें मिक्स मसाला में वही गोलकी जीरा धनिया मेर्च गरम मसाला वह सारी है और थोड़ी से हम इसमें चिकन मसाला भी एड़ कर देंगे ये कोई जरूरी नहीं है चिकन मसाला वह आप अपने श्वाध के अनुसा डाले अगर आपको पसंद रही है तो इसे आप हटा सकते हैं कि यह जो में देखा आपने दोस्तों चिकन मसाला जो हम डालें यह एक स्वाध के लिए डाले इसमें चिकन मसाला डालने से अलगी स्वाध आता और फिर एक मार्केट में नुडल मसाला मिलता इसे भी हम थोड़ी सी डाल देंगा स्वाध के लिए और यह जरूरी ह यह नूडल मशाला जो है यह आप जरूर डालेने तो फिर यह चौमिन जो बनेगा उसमें कुछ स्वाद में खाओगे तो कुछ कहीं न कहीं कमी आपको लगेगा और यह दिखे हमारा मशाला जो है पूरी तरह से बनके रेडी होगे अब हम खटाई के लिए एक टुकड़ी न अब हम इसमें यह मसाला जो हो गया तयार अब इसमें हम नूडल जो वाइल करके हम रखें थे वह इसमें मिला देंगा और इसकी अब गैस की आज जो है वह हम कम कर देंगे और इसे अच्छी से और एक चम्मच लेके दोनों हाथों से इसे थोड़ी से मिला लेंगे और यह रखें कि इसे आपस में पूरी तरह से मिल जाना चाहिए करीब यह हम पाच मिनाट या दो मिनट जितना आपको टाइम लगे वैसे यह दोनों सब्जी जो है और यह नूडल दोनों आपस में मिल जाना चाहिए और इसे हम लागातार ही फ्राइ करते रहना है नरम माच में करीब करीब यह जो है नूडल बन के रेडी हो रहा है और इसमें हम थोड़ी सी फिर से वह जो नूडल मशाला था यह थोड़ी सी हम इसमें मिला देंगे ताकि यह तीखा जो है थोड़ा से हमें लगे और यह देखे दोस्तों करीश चरी हमारा नूडल जो यह फ्राइ होके रेडि हो गया और यह आपस में अच्छी तरह से मिक्स हो गया है अब हम इसमें वह जो जो सोया सोस था उसे हम थोड़ी दोचमच इसमें एड़ कर देंगे और इसे फिर से तब ब्राइब कर दो आपके नुगा कुछ पर टीछ के लिए जाया ने करण दाए कर दोगे तोर्य आपस में विला ले ना है यह दिखिए दोस्तों हमारा चॉइन बनके रेडी हो गया और हम इसे गर्मा-गर्म अब सर्फ करेंगे एक प्लेट में और इसमें कुछ जो हम सब्सक्राइब करके रखे थे सलाद के रूप में उपर से इसे डाल देंगे अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो आप भी अपने अनुभव हमारे साथ साजा कीजिए और हमारे चैनल को लाइक सेर और सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद